हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो, तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ top selected interview question and answers on centrifugal pump. Pump जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट मैकेनिकल डिवाइस है। किसी भी इंटरव्यू में अगर आप जाते हैं तो इस टॉपिक को अच्छे से कवर करें। सेंट्रीफ्यूगल पंप्स के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो की शुरुआत होगी बेसिक क्वेश्चन से और धीरे-धीरे उनके लेवल जो है वो बढ़ते जाएंगे जैसे जैसे आप आगे इस वीडियो में बढ़ते जाएंगे। तो, तो वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तेरह चौदह मिनट की वीडियो है, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। एक चीज़ मैं आप सभी को यहाँ पे क्लियर बता देता हूँ, सेंट्रीफ्यूगल पंप के interview question answer part one, part two, part three मैं पहले से डाल चुका हूँ। ये उन्हीं तीनों पार्ट का कंबाइंड वीडियो है। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे सर एक लॉन्ग वीडियो दीजिए, तो उसके लिए है ये।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
वन थाउजेंड
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक।
सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो बेसिक क्वेश्चन है, what are the centrifugal pumps and why the name centrifugal pump, यानी कि सेंट्रीफ्यूगल पंप क्या होते हैं और आखिर उनका नाम सेंट्रीफ्यूगल पंप क्यों पड़ा है। तो जो सेंट्रीफ्यूगल पंप्स होते हैं वो एक मैकेनिकल डिवाइस होते हैं जो कि पंप करते हैं फ्लूइड को, पंप या फिर ट्रांसपोर्ट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह by converting their rotational kinetic energy into hydrodynamic energy. और ऐसा करने के लिए वो यूज़ करते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का, जिसकी वजह से इसका नाम सेंट्रीफ्यूगल पंप पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what are the various parts of centrifugal pump, यानी कि आपको सेंट्रीफ्यूगल पंप के पार्ट्स नेम यहाँ पे बताने हैं। तो इसका आंसर है पंप्स केसिंग और diffuser, impeller, weir ring, shaft, lantern ring, stuffing box, in, inlet vortex, mechanical seal और gland packings, shaft sleeves and bearings. ये सारे जो है पार्ट्स हैं सेंट्रीफ्यूगल पंप के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what types of reducer are used at pumps suction and discharge end, यानी कि पंप के सक्शन और डिस्चार्ज एंड में किस टाइप के रेड्यूसर्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका आंसर है सक्शन साइड में इसेंट्रिक टाइप का, जबकि डिस्चार्ज साइड में कॉन्सेंट्रिक टाइप का रेड्यूसर का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what are the two main types of centrifugal pump. तो मेनली तो टू टाइप्स होते हैं सेंट्रीफ्यूगल पंप के, axial flow and radial flow. Next question है आपका, what do you mean by N P S H in pump, यानी कि एन पी एस एच का क्या मतलब होता है पंप में। एन पी एस एच का फुल फॉर्म होता है नेट पॉजिटिव सक्शन हेड, है ना।
वो हेड जिसकी रिक्वायरमेंट होती है पंप के सक्शन साइड में कैविटेशन को अवॉइड करने के लिए। कैविटेशन एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इसके ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो की है, है ना, आप उसको भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what are the material used for pump casing, यानी कि पंप के केसिंग के लिए कौन से मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है। तो जनरली कास्ट स्टील और कास्ट आयरन का इस्तेमाल किया जाता है पंप के केसिंग को बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what are the material used for impellers, यानी कि इम्पेलर्स के लिए Centrifugal Pump के कौन से मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है। तो जो पंप के इम्पेलर होते हैं वो कास्ट आयरन के बने होते हैं, गन मेटल के बने होते हैं और साथ ही साथ स्टेनलेस स्टील के भी इम्पेलर्स बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you understand by the term cavitation, यानी कि आपको कैविटेशन से क्या समझ आता है। कैविटेशन जो है Centrifugal Pump में काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम है। देखिए कैविटेशन में क्या होता है, फॉर्मेशन होता है वेपर बबल्स का और कोलैप्सिंग होता है केसिंग के अंदर, है ना, पंप के सक्शन साइड में, जिसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। ये वेपर बबल्स जब कोलैप्स होते हैं बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर क्रिएट करते हैं, जिसकी वजह से नॉइज़ भी क्रिएट होता है, साथ में इम्पेलर्स और केसिंग्स में भी वियर आउट हो जाते हैं, वहाँ पर वियर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, how the cavitation does affect the pumps life, यानी कि जो कैविटेशन है वो पंप के लाइफ को कैसे अफेक्ट करता है। तो कैविटेशन से क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, देखिए वाइब्रेशन होता है पंप में, डैमेज होता है इम्पेलर और हैवी नॉइस क्रिएट होता है। ये सारी चीज़ें जो होती हैं जिसकी वजह से पंप का लाइफ जो है वो कम होता है, परफॉर्मेंस भी उसकी जो है वो कम हो जाती है।
What are the types of impeller in centrifugal pumps, यानी कि आपको ये बताना है कि टाइप्स क्या-क्या होते हैं इम्पेलर के Centrifugal Pump में और मेन टाइप्स आपको यहाँ पे बताने हैं। तो इसका आंसर है, देखिए मेनली तीन टाइप के होते हैं। पहला हो गया ओपन इम्पेलर, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, दूसरा हो गया सेमी ओपन इम्पेलर और तीसरा हो गया क्लोज्ड इम्पेलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following types of impeller is used for centrifugal pump dealing with water containing slurry and sewage, यानी कि कौन से टाइप के ब्लेड इम्पेलर्स का इस्तेमाल किया जाएगा सेंट्रीफ्यूगल पंप्स में जो कि आपका ऐसे वाटर को पंप कर रहा है जिसमें कि कंटेमिनेटिंग स्लरी और सीवेज है। तो ऐसे एप्लीकेशन के लिए Centrifugal Pump में ओपन टाइप इम्पेलर का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which pump is more efficient, centrifugal pump और रेसिप्रोकेटिंग पंप एंड वाई, यानी कि आपको ये बताना है कि कौन सा पंप जो है मोर एफिशिएंट होता है अगर हम कंपेयर करें तो Centrifugal Pump की रेसिप्रोकेटिंग पंप, और क्यों ये भी आपको बताना है। तो इन दोनों पंप्स में Centrifugal Pump जो है वो ज़्यादा एफिशिएंट होता है क्योंकि इसका फ्लो रेट हायर रहता है as compare to reciprocating pump, flow smooth होता है और इसको कम जगह की ज़रूरत पड़ती है इंस्टॉलेशन के लिए और लो इनिशियल कॉस्ट भी होता है और इसका मेंटेनेंस भी लो होता है। इसलिए Centrifugal Pump जो है वो ज़्यादा एफिशिएंट माना जाता है रेसिप्रोकेटिंग पंप से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस कर लेते हैं। The blade of a fast centrifugal pump impeller will be, यानी कि जो
ब्लेड्स होंगे फास्ट Centrifugal Pump के, उसके इंपेलर्स के ब्लेड्स कैसे होंगे, है ना, प्रोपेलर टाइप होंगे कि रेडियली स्प्रेडिंग होंगे, फॉरवर्ड फेसिंग होंगे या फिर बैकवर्ड फेसिंग होंगे। ये चार टाइप्स के होते हैं, तो इनमें से कौन से होंगे आपको ये बताना है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, बैकवर्ड फेसिंग, यानी कि जो फास्ट Centrifugal Pump होते हैं उसके इंपेलर्स के जो ब्लेड होते हैं वो बैकवर्ड फेसिंग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a centrifugal pump act as a reverse of, यानी कि जो Centrifugal Pump है वो किसके रिवर्स की तरह काम करता है। Option one, outward radial flow reaction turbine, option two Pelton turbine, option three inward radial flow reaction turbine, या फिर ऑप्शन फोर रेसिप्रोकेटिंग पंप। तो इसका आंसर है option number three, inward radial flow reaction turbine. तो जो Centrifugal Pump होता है वो जस्ट रिवर्स एक्ट करता है as a radial flow reaction turbine के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अ Centrifugal Pump, यानी कि आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं। अ Centrifugal Pump, पहला ऑप्शन है flow is radially outward in the pump, option B fluid gain is through constant head, option three flow is tangential in the pump in this pump, option four works on the same principle as that of a Francis turbine. तो इसका आंसर है option number one, flow is radially outward in this pump. तो Centrifugal Pump में जो फ्लो होता है वो रेडियली आउटवर्ड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in order to avoid cavitation in centrifugal pump, और चार ऑप्शन दिए हुए हैं, यानी कि Centrifugal Pump में कैविटेशन को अवॉइड करने के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए। ऑप्शन ए है the suction pressure should be high, यानी कि जो सक्शन प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा हाई होना चाहिए। सेकंड है the delivery pressure should be high, यानी कि जो डिलीवरी प्रेशर है वो हाई रहना चाहिए। या option number three the suction pressure should be low, जो सक्शन प्रेशर है वो लो रहना चाहिए। या फिर option number D the delivery pressure should be low, जो डिलीवरी प्रेशर है वो लो होना चाहिए। तो Centrifugal Pump में कैविटेशन ना हो, कैविटेशन की प्रॉब्लम ना आए, इसलिए क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए, जो आपका सक्शन प्रेशर है वो हाई होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the advantages of centrifugal pump, यानी कि आपको Centrifugal Pump के क्या-क्या एडवांटेजेस होते हैं ये आपको बताना है। तो Centrifugal Pump के बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। तो सबसे पहला एडवांटेजेस है स्मॉल इन साइज, ये साइज में स्मॉल होता है, छोटा होता है। Second, space saving and less capital cost, क्योंकि ये छोटा होता है, कम स्पेस घेरता है, कम जगह चाहिए इसको इंस्टॉल करने के लिए, और इसका कैपिटल कॉस्ट जो होता है वो भी कम होता है। थर्ड एडवांटेज है इजी फॉर मेंटेनेंस, इसका मेंटेनेंस जो है वो आसान होता है। चौथा जो है डील्स विथ लार्ज वॉल्यूम, यानी कि लार्ज वॉल्यूम ये डिलीवरी दे सकता है, लार्ज वॉल्यूम फ्लूइड को डिलीवर कर सकता है। फिफ्थ है able to work medium to low head, यानी कि मीडियम टू लो हेड में वर्क करने के लिए एबल होता है। और लास्ट है sixth, Able to work medium to low viscous fluid, यानी कि मीडियम और लो विस्कस फ्लूइड्स को पंप करने के लिए ये पंप जो है वो सक्षम होता है। What is the basic difference between single stage and multi stage centrifugal pump, यानी कि आपको ये बताना है कि बेसिक डिफरेंस क्या होता है एक सिंगल स्टेज और मल्टी स्टेज Centrifugal Pump में। तो जो सिंगल स्टेज Centrifugal Pump होता है उसमें एक सिंगल इम्पेलर यूज होता है, जबकि जो मल्टी स्टेज पंप होता है उसमें दो या फिर दो से ज़्यादा इम्पेलर सीरीज में यूज होते हैं। जो डिस्चार्ज होता है पहले इम्पेलर का वो सक्शन हो जाता है दूसरे इम्पेलर के लिए, और जो हेड होता है, हेड डेवलप होता है, वो सारे स्टेज के हेड जो है वो उनको टोटल किया जाता है, ऐड हो जाता है, यानी कि हेड आपको बहुत ज़्यादा मिलता है मल्टी स्टेज Centrifugal Pump में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, how many types of centrifugal pump are available based on the suction and discharge arrangement, यानी कि सक्शन और डिस्चार्ज अरेंजमेंट के अकॉर्डिंगली Centrifugal Pump कितने टाइप्स के होते हैं। सक्शन और डिस्चार्ज के अकॉर्डिंगली यानी कि उसके हिसाब से तीन टाइप के होते हैं अरेंजमेंट Centrifugal Pump में। पहला हो गया एंड सक्शन टॉप डिस्चार्ज, और तीनों का इमेज यहाँ पर है। दूसरा हो गया टॉप सक्शन टॉप डिस्चार्ज, यानी टॉप से ही सक्शन होगा, टॉप से डिस्चार्ज होगा। पहले वाले में एंड साइड से सक्शन होगा और टॉप से डिस्चार्ज होगा। तीसरा हो गया साइड सक्शन साइड डिस्चार्ज, और इन तीनों में सबसे ज़्यादा ए वाला यूज होता है, पहला वाला एंड सक्शन टॉप डिस्चार्ज वाला यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, why eccentric reducers are uses at pump suction side, यानी कि पंप का जो सक्शन साइड होता है उस साइड में एसेंट्रिक रेड्यूसर्स को क्यों यूज किया जाता है, उसके पीछे क्या कारण है। तो इसका आंसर है to avoid air locking and cavitation, यानी कि एयर लॉकिंग और कैविटेशन के प्रॉब्लम से बचने के लिए इसेंट्रिक रेड्यूसर्स का इस्तेमाल किया जाता है पंप के सक्शन साइड में। जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, पहले इमेज में यहाँ पर एयर ट्रैप, एयर लॉक हो गया, वहाँ पे एयर ट्रैप्ड हो गया है, जबकि दूसरे इमेज में आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने इसेंट्रिक रेड्यूसर यूज़ किया है सक्शन साइड में और यहाँ पे एयर एयर लॉक की प्रॉब्लम नहीं हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the function of wear ring in pump, यानी कि Centrifugal Pump में जो वियर रिंग होता है उसका क्या काम होता है। वियर रिंग्स जो होते हैं वो रिप्लेसेबल रिंग्स होते हैं, यानी कि उन्हें आप रिप्लेस कर सकते हैं समय समय पर और इन्हें रिप्लेस किया भी जाता है। इम्पेलर के साथ अटैच होते हैं और पंप के केसिंग के साथ भी अटैच होते हैं। जो इम्पेलर के साथ अटैच होता है उसे रोटरी वियर रिंग कहा जाता है, जबकि जो आपका केसिंग के साथ फिट होता है उसे स्टेशनरी वियर रिंग कहा जाता है। इसका मेन फंक्शन होता है पंप के केसिंग और इम्पेलर को वियर होने से बचाना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the function of gland packing in centrifugal pump, यानी कि जो ग्लैंड पैकिंग का इस्तेमाल किया जाता है Centrifugal Pump में, उसका क्या फंक्शन होता है ये आपको बताना है, उसको क्यों यूज़ किया जाता है। तो ग्लैंड पैकिंग का इस्तेमाल किया जाता है सीलिंग के लिए। पंप केसिंग और शाफ्ट के बीच में जो गैप बचता है, जो क्लियरेंस बचता है, वहाँ पर ग्लैंड पैकिंग्स को फिट किया जाता है ताकि बाहर का जो फॉल्स एयर है वो पंप में ना जाए और पंप एयर ना ले, जो भी फ्लूइड वो पंप कर रहा है उसको पंप करता रहे और एयर सक्शन ना करे, क्योंकि अगर एयर ले लेगा पंप तो वो फ्लूइड को फिर पंप नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, explain static suction discharge and total head, यानी कि static suction head, static discharge head और टोटल स्टैटिक हेड क्या होता है Centrifugal Pump में, वो आपको बताना है। तो इन तीनों को समझने के लिए ये एक डायग्राम है, ये इमेज है, आप देख सकते हैं यहाँ पर पंप है और इसका सक्शन एंड यहाँ पर है लेफ्ट साइड में, और ऊपर में आप देख सकते हैं ये इसका डिस्चार्ज एंड है। पंप के सेंटर लाइन से लेकर के वो पॉइंट जहाँ से वो लिक्विड को लिफ्ट कर रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टैटिक सक्शन लिफ्ट लिखा हुआ है, यही होता है इसका स्टैटिक सक्शन हेड है, ठीक है। और पंप के सेंटर लाइन से लेकर के वो पॉइंट जहां तक फ्लूइड को वो पंप कर रहा है, डिलीवर कर रहा है, डिस्चार्ज दे रहा है ना, वो हाइट क्या होता है, स्टैटिक डिस्चार्ज हेड होता है, जैसे कि यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं। और जब हम इन दोनों को ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे, यानी कि पूरा जहाँ से सक्शन ले रहा है वहाँ से लेकर के जहाँ तक डिस्चार्ज दे रहा है वहाँ तक, तो ये हो जाता है आपका टोटल स्टैटिक हेड। पंप के हेड को फीट में या फिर मीटर में मेज़र किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।